मेडिकल से जुड़ी सभी लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए सब्सक्राइब कीजिए health tips medical knowledge YouTube channel को।
वेलकम दोस्तों, हमारे YouTube channel health tips medical knowledge में आपका बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। दोस्तों मैं हूं हेमंत और आपके लिए लेके आया हूं, कल हमने जो टेस्ट लिया था, हमारी जो एप्लीकेशन है H T M K academy, H T M K academy के नाम से हमारी एप्लीकेशन है, गूगल प्ले स्टोर पर अवेलेबल है। आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिए और वहाँ से आप टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं और रेगुलर टेस्ट दे सकते हैं। तो जो H T M K academy application है उस पर हमने जो टेस्ट लिया था उसके सॉल्यूशन के बारे में अपन बात करने वाले हैं कि उसके कौन-कौन से क्वेश्चंस हमने एग्जाम में दिए थे। बात कर लेते हैं यहाँ पर, तो मैं क्वेश्चन को सोल्व करने के पहले अब आपको दिखा देता हूँ कि उसमें कौन-कौन से क्वेश्चंस पूछे थे। बात कर लेते हैं यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा है drug kit B is given at, जो ड्रग की जो ड्रग किट बी है वो कहाँ पर दिया जाता है। तो मैं डायरेक्टली आपको आंसर बताऊंगा। जो ड्रग किट बी है ये कहाँ पर दिया जाता है, पी एच सी, जो यानी पी एच सी है वहाँ पर ड्रग किट बी दिया जाता है। और ड्रग किट बी के अंदर क्या होता है, इसके अंदर डिलीवरी से संबंधित जो डिलीवरी के टाइम पे जो मेडिसिन यूज करते हैं वो मेडिसिन इसके अंदर होती है। जैसे कि हम बात करें जो भी डिलीवरी के समय जो मेडिसिन यूज होती है वो होती है किसके अंदर, ड्रग किट बी के अंदर। ठीक है, तो ये कहाँ पर दिया जाता है, ये पी एच सी पर उपलब्ध होता है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं, क्या क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन था international AIDS day celebrated on every year. ठीक है, तो इंटरनेशनल एड्स डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, तो ये किया जाता है एक दिसंबर को ये सेलिब्रेटेड किया जाता है। कौन, इंटरनेशनल एड्स डे। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहाँ पर, यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा था who is a chairman of health survey and planning committee, तो कौन है हेल्थ सर्वे और प्लानिंग कमेटी का चेयरमैन। तो इसका सही आंसर क्या था, इसका सही आंसर था वो A L Mudaliar. A L Mudaliar इसका है किसका, health survey and planning committee का। तो आप ऐसे याद, ऐसे भी याद रख सकते हैं, मैं शॉर्ट ट्रिक आपको बता देता हूँ, एम पी एच। ठीक है, ठीक है, एम पी एच यानी कि मुदेलियर किसका है, प्लानिंग हेल्थ सर्वे कमेटी का। ठीक है, तो ये आप शॉर्ट ट्रिक से आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था, नेक्स्ट क्वेश्चन में था, क्वेश्चन में पूछा है principles of health survey education include all, यानी कि जो स्वास्थ्य शिक्षा के सिद्धांत है सिवाय, यानी कि तीन तो इसके अंदर स्वास्थ्य शिक्षा के सिद्धांत है और एक्सेप्ट यहाँ पर पूछा था। तो देखो पार्टिसिपेशन भी सिद्धांत है, मोटिवेशन भी सिद्धांत है, रीइंफोर्समेंट भी सिद्धांत है, लेकिन पनिशमेंट सिद्धांत नहीं है। लेकिन यहाँ पर एक्सेप्ट पूछा था तो हमारा सही आंसर क्या रहेगा यहाँ पर, पनिशमेंट। ठीक है, तो यहाँ पर सही आंसर था अपना पनिशमेंट। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है Census conducted in every year in India, यानी भारत में जनगणना कितने वर्ष में की जाती है? तो भारत में प्रत्येक दस वर्ष के अंदर जनगणना की जाती है, यानी कि जो पॉपुलेशन को कैलकुलेट किया जाता है वो प्रत्येक टेन ईयर के अंदर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा था आशा इज रिक्रूटेड अंडर, यानी कि आशा की जो भर्ती होती है वो किसके अंतर्गत होती है? तो यहाँ पर सही आंसर क्या है? यह एन आर एच एम के अंतर्गत आशा की भर्ती होती है। ठीक है, जो N R H M scheme है उसके अंतर्गत किसकी RECRUITMENT होती है? आशा की। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा था जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर एग्जाम में पूछा जाता है, most common side effect of I U D insertion. ठीक है, आई यू डी इंसर्शन का सबसे सामान्य साइड इफेक्ट क्या है? तो इसका जो सबसे सामान्य साइड इफेक्ट क्या है, साइड इफेक्ट तो और भी है लेकिन सबसे सामान्य साइड इफेक्ट है वो है ब्लीडिंग। ठीक है, यहाँ पर करेक्ट आंसर है वो है ब्लीडिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं अपन। यहाँ पर पूछा था M M R vaccine given at, M M R vaccine कब दिया जाता है? तो एम एम आर वैक्सीन कब दिया जाता है? तो इसको दिया जाता है एटीन मंथ पर। दोस्तों यहाँ पर ध्यान रख लेना, क्वेश्चन में पूछा है, क्वेश्चन में ये पूछा है कि एम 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 आर, ठीक है, क्वेश्चन में किसको पूछा है? एम एम आर को। अगर यहाँ पर सीधा मीजल्स पूछते, मीजल्स, तो इसको कब दिया जाता है? इसको दिया जाता है नाइन मंथ पर। कब दिया जाता है इसको? नाइन मंथ पर। लेकिन एम एम आर को कब दिया जाता है? अठारह महीने पर। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर क्वेश्चन में आ, मैं आपको बताता हूँ, diagnosis of TB according to DOTS is. TB की जांच, टीबी की जांच डॉट्स के अंतर्गत कैसे करते हैं? जो एक डॉट्स प्रोग्राम है उसके अंदर टीबी की जांच कैसे करते हैं? तो इसका सही आंसर क्या है? ये आंसर की में थोड़ा सा मैंने गलत कर दिया था यहाँ पर, लेकिन उसको अपडेट कर दिया है। यहाँ पर आंसर सही है वो है two out of three samples positive. देखो इसमें क्या होता है, तीन सैंपल लिए जाते हैं, ध्यान रख लेना, तीन सैंपल लिए जाते हैं और वो भी क्या है, अर्ली मॉर्निंग के, अर्ली मॉर्निंग के तीन सैंपल लिए जाते हैं, अर्ली मॉर्निंग स्पुटम के तीन सैंपल लिए जाते हैं। उन तीन सैंपल में से दो सैंपल पॉजिटिव आना चाहिए। ठीक है, तो उसे क्या कहेंगे अपन, ट्यूबरक्लोसिस पॉजिटिव है। बात कर लेते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें अपन तो नेक्स्ट क्वेश्चन के अंतर्गत है according to maternal health programme daily dose of folic acid for pregnant women should be. ठीक है, मैटरनल हेल्थ प्रोग्राम के अंतर्गत प्रतिदिन कितने फोलिक एसिड की मात्रा गर्भवती महिला को देनी चाहिए? देखो यहाँ पर प्रोग्राम का नाम लिखा है मैटरनल हेल्थ प्रोग्राम, तो यहाँ पर सही आंसर है वो है 400 माइक्रोग्राम। ये इतनी मात्रा आपको देनी चाहिए। वैसे अभी कितना कर दिया है, मिनिमम 500 एमसीजी। ठीक है, लेकिन अगर इस प्रोग्राम की बात करें तो इस प्रोग्राम के अंतर्गत कितनी देते हैं, 400 एमसीजी। ठीक है, कितनी देते हैं इसके अंदर, 400 एमसीजी।
बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है, यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा है DMPA is an injection injectable contraceptive given every. जो डीएमपीए इंजेक्शन गर्भ निरोधक है इसको कितने दिनों में लगाना चाहिए? तो यहाँ पर सही आंसर क्या रहेगा? यहाँ पर सही आंसर है वो है तीन महीने में। ठीक है, डीएमपी का मतलब होता है डिपोट मेड्रोक्सी प्रोजेस्ट्रॉन एसीटेट। यह एक इंजेक्शन क्या है? कॉन्ट्रासेप्टिव है। ये क्या है? कॉन्ट्रासेप्टिव है, कॉन्ट्रासेप्टिव इंजेक्शन है। और इसको कब लगाना चाहिए? ईच थ्री मंथ के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं अपन। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है? नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है, यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है which of which of the following vaccine not administer at birth, यानी कौन सा ऐसा वैक्सीन है जो बर्थ के समय नहीं लगाया जाता है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या है? हिब। ठीक है, हिब जो वैक्सीन है इसको बर्थ के समय नहीं लगाया जाता है। ये तीनों वैक्सीन क्या लगाए जाते हैं? ये तीनों वैक्सीन बर्थ के समय लगाए जाते हैं। तो यहाँ पर सही आंसर है अपना वाला है पहला वाला, क्योंकि यहाँ पर नहीं पूछा है। ठीक है, नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन। ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, कई एग्जाम में पूछा हुआ है। किस वैक्सीन की वजह से टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम होता है? तो टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम कौन से वैक्सीन की वजह से होता है? इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है वो है मीजल्स। जो मीजल्स का वैक्सीन है उसकी वजह से क्या हो सकता है? टॉक्सिक शॉक सिंड्रोम हो सकता है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन की बात करें अपन। क्वेश्चन में पूछा है minimum gap that should be allowed between to administer two live vaccine. दो लाइव वैक्सीन के बीच में मिनिमम कितना गैप होना चाहिए? तो यहाँ पर सही आंसर क्या रहेगा? यहाँ पे सही आंसर है वो है मिनिमम फोर वीक्स। ठीक है, यानी कि एक मंथ का मिनिमम गैप होना चाहिए, मिनिमम फोर वीक्स का। ठीक है, तो यहाँ पर सही आंसर है मिनिमम फोर वीक्स। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहाँ पर यूनिसेफ, यहाँ पर क्वेश्चन में क्या पूछा है? क्वेश्चन में पूछा है GOBI campaign of UNICEF include all except. ठीक है, यानी कि जो गोबी कैंपेन है उसके अंतर्गत सबको गो यूनिसेफ के गोबी अभियान के अंतर्गत आते हैं सिवाय। ठीक है, यानी कि तीन ऐसी चीज़ें जो गोबी के अंतर्गत आती है, बाकी एक नहीं आती है। देखो यहाँ पर जो सही आंसर है वो है, यहाँ पे सही आंसर है वो है ऑब्जर्वेशन, ये नहीं आता है। देखो बी गोबी का मतलब आपको मैं बता देता हूँ, गोबी, ठीक है, जी का मतलब ग्रोथ मॉनिटरिंग हो गया, ओ का मतलब ओरल रिहाइड्रेशन, बी का मतलब ब्रेस्ट फीडिंग और आई का मतलब इम्यूनाइजेशन। तो यहाँ पर ये वाला नहीं आता है, तो अपना सही आंसर है वो है पहला वाला।
बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन में पूछा है which of the best determinant of the health status of a community, एक समुदाय के स्वास्थ्य की स्थिति की सबसे अच्छा निर्धारित कौन सा है? तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे सही आंसर है वो है इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट, ये सही आंसर है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे क्वेश्चन में क्या पूछा है? क्वेश्चन में पूछा है जीरो इंसिडेंस, ठीक है, यानी जीरो इंसिडेंस का मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है एलिमिनेशन ऑफ डिजीज, यानी कि जीरो इंसिडेंस का मतलब हो गया है कि अगर जीरो इंसिडेंस आ रहा है, जीरो इंसिडेंस अगर आ रहा है, इंसिडेंस अगर आ रहा है तो इसका मतलब क्या है कि जो डिजीज है वो क्या है, एलिमिनेटेड हो गई है, एलिमिनेटेड उसका डिजीज का क्या हो गया, एलिमिनेशन हो चुका है, तो इसे कहते हैं अपन जीरो इंसिडेंस। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा है, क्वेश्चन में क्या पूछा है, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स इंक्लूड, ठीक है, सूक्ष्म पोषक तत्वों में शामिल है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या है, सूक्ष्म पोषक तत्वों की बात करें तो यहाँ पर होते हैं मिनरल्स। मिनरल्स को क्या कहते हैं अपन, माइक्रो न्यूट्रिएंट के नाम से भी जानते हैं। क्या जानते हैं, माइक्रो न्यूट्रिएंट, ठीक है, माइक्रो न्यूट्रिएंट के नाम से भी जानते हैं किसको, मिनरल को। तो यहाँ पर सही आंसर है वो है मिनरल्स। ठीक है, मिनरल्स में कैसे, सोडियम, पोटेशियम, क्लोराइड जैसे जो भी होते हैं उन्हें हम मिनरल्स के नाम से जानते हैं। बात कर लेते हैं अपन, Pellagra is due to deficiency of, यानी प्लेग्रा किसकी वजह से कमी के कारण होता है। तो प्लेग्रा किसकी कमी के कारण होता है, यहाँ पर सही आंसर है वो है नियासिन। जो नियासिन विटामिन है, ठीक है, उसकी कमी की वजह से थ्री डी डिजीज होती है, ठीक है, यानी कि प्लेग्रा इसकी वजह से होता है, किसकी वजह से, नियासिन की कमी की वजह से। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है, क्वेश्चन में पूछा है a person with body mass 18.5 to 20 belongs the category of, यानी कि जो पेशेंट है उसका बॉडी मास इंडेक्स है यानी कि बीएमआई, वो 18.5 से 25 के बीच में, तो किसको, किस कैटेगरी को बिलोंग करेगा। तो यहाँ पर सही आंसर है वो है नॉर्मल वेट। देखो 18.5 से अगर, अ, 25 के बीच में तो ये क्या है, ये नॉर्मल वेट है। अगर 18 से कम है तो मतलब अंडर वेट है, ठीक है, अगर इससे ऊपर जाएगा तो ओवर वेट में आएगा। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है which of the following example of food adulteration. Food adulteration का मतलब ये होता है यानी कि मिलावट, यानी कि कौन सा एग्जाम्पल है जो मिलावट को दर्शाता है।
Mixing folic acid with bread, mixing iodine with salt, mixing papaya seeds with peppers, mixing edible edible iron in wheat flour. तो यहाँ पर देखो ये सब ये दर्शाता है किसको, पपीते के बीज काली मिर्च के साथ मिश्रण करना। ये किसको दिखा रहा है, मिलावट को। बाकी देखो ये सब नॉर्मल है, हम मिक्स करते हैं इनको, ये भी करते हैं लेकिन ये नहीं करते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन में मिलावट की पूछा है तो मिलावट का अपना ये सही आंसर है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन, यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है smallest bone situated in middle ear. तो मिडिल ईयर की सबसे छोटी बोन कौन सी है, तो सबसे छोटी बोन है वो है स्टेपीज। ठीक है, जो मिडिल ईयर होता है उसकी सबसे छोटी बोन है वो है स्टेपीज। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा है inflammation of gums is called, यानी गम्स का इन्फ्लामेशन हो जाने को क्या कहते हैं। तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा, यहाँ पे सही आंसर क्या है, यहाँ पे सही आंसर है वो है जिंजिवाइटिस। जिंजिवाइटिस का मतलब यानी कि जो गम्स है, जो मसूड़े हैं, उनके अंदर सूजन आ जाती है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन, यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा है total numbers of canine in human oral cavity. Total number कितने जो canine bone sorry canine teeth होते हैं किसके अंदर, ह्यूमन ओरल कैविटी के अंदर, तो कितने होते हैं, टोटल फोर होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं अपन। यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है outer layer of heart wall is, जो हृदय होता है उसकी आउटर लेयर कौन सी होती है। जो हार्ट होता है उसकी, जैसे हार्ट है तो हार्ट की आउटर लेयर कौन सी होती है। जो आउटर लेयर की बात करें तो यानी कि जो बाहरी लेयर होती है हृदय की वो कौन सी होती है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या है, यहाँ पर सही आंसर है वो है पेरिकार्डियम। ठीक है, क्या है, पेरिकार्डियम। ठीक, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा है type of mosquito transmitted malaria, malaria किस मॉस्किटो के बाइट करने की वजह से ट्रांसमिट होता है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या है, यहाँ पर सही आंसर है वो एनाफ्लीज की वजह से। जो एनाफ्लीज होता है उसकी वजह से मलेरिया होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं अपन। जो नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था, यहाँ पे क्वेश्चन था instrument use to calculate amount of bleaching powder for disinfected of well. जो कुएं होते हैं उनको डिसइंफेक्टेड करने के लिए जो इंस्ट्रूमेंट यूज में लिया जाता है ब्लीचिंग पाउडर को कैलकुलेट करने के लिए वो क्या है, उस इंस्ट्रूमेंट का नाम क्या है। तो यहाँ यहाँ पर सही आंसर है वो है हॉरेक्स एपरेटस। ठीक है, ये सही आंसर है हॉरेक्स एपरेटस। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन।
देखो यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा है hormone secreted by posterior pituitary gland, pituitary ग्रंथि द्वारा स्रावित होने वाला हार्मोन है पश्चिम पिट्यूटरी ग्लैंड, ठीक है, पोस्टीरियर की बात किया है यहाँ पर, ठीक है, तो पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से कौन सा हार्मोन स्रावित होता है? यहाँ पे सही आंसर क्या है? यहाँ पे सही आंसर है वो ऑक्सीटोसिन। देखो जो पिट्यूटरी ग्लैंड है मैंने कई बार आपको बताया, एक तो एंटीरियर पार्ट होता है, एक पोस्टीरियर पार्ट होता है। तो पोस्टीरियर पार्ट से दो होते हैं, एक तो होता है एडीएच, ठीक है, और दूसरा ऑक्सीटोसिन, ठीक है, एक तो एडीएच होता है दूसरा ऑक्सीटोसिन होता है। तो ये दो हार्मोन होते हैं किससे? पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड से। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है the ability to understand self is term as, यानी स्वयं को समझने को की क्षमता को क्या कहते हैं? तो इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं अपन इनसाइट, ठीक है, स्वयं की समझने की क्षमता को क्या कहते हैं अपन? इनसाइट। जैसे मान लो ये है और ये खुद को समझने की क्षमता होती है, उसे कहेंगे हम इनसाइट। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। यहाँ पे क्वेश्चन में क्या पूछा है? क्वेश्चन में पूछा है, क्वेश्चन में पूछा है यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ, क्वेश्चन में पूछा है defence mechanism in which unacceptable desire redirected into social desirable channel, ठीक है, एक डिफेंस मैकेनिज्म जिसके अंदर क्या है, जो अनएक्सेप्टेबल जो डिजायर्स होती है उसको किसके अंदर, सोसाइटी के अंदर उसको फुलफिल करना। तो यहाँ पर वो होता है, यहाँ पर है वो सही आंसर है सब्लिमेशन, ठीक है, उसे क्या कहते हैं अपन? उसे कहते हैं अपन सब्लिमेशन। सपोज करो कि मान लो ये फीमेल है, ठीक है, मान लो फीमेल है या ये फीमेल है और इसका क्या है बॉयफ्रेंड से या इसका जो ये इसका बॉयफ्रेंड से इसका ब्रेक ब्रेकअप हो गया है, तो ये क्या है सोसाइटी के बच्चों के अंदर जाकर एंजॉयमेंट करती है, ठीक है, या सोसाइटी के अंदर, तो इसे कहेंगे अपन सब्लिमेशन। क्या कहेंगे इसे अपन? सब्लिमेशन। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा है fixed sorry false fixed belief that can not be corrected by reasoning is called, ठीक है, सॉरी यहाँ पर जो फास्ट करेक्टेड नहीं है, कोरिलेटेड होते हैं बाय रीजनिंग, ठीक है, तो यहाँ पर सही आंसर है वो है फॉल्स बिलीफ। फॉल्स बिलीफ को पूछा है तो यहाँ पर सही आंसर है वो है डेल्यूजन। क्या है यहाँ पर? डेल्यूजन, ठीक है, जो फॉल्स बिलीफ होते हैं किसमें होते हैं? डेल्यूजन के अंदर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं अपन। यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है science dealing with ageing process, यानी कि कौन सी ऐसी साइंस है जिसके अंदर एजिंग प्रोसेस को डील करती है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या रहेगा? यहाँ पे सही आंसर है वो है क्या है? जर्नेटोलॉजी, ठीक है, इसके अंदर किसकी ओल्ड जो ओल्ड एज के जो ओल्ड एज के ओल्ड एज वाले जो पब्लिक होती है उसकी स्टडी की जाती है किसके अंदर? जर्नेटोलॉजी के अंतर्गत, ठीक है, तो यहाँ पर सही आंसर है अपना वो है जर्नेटोलॉजी। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है the term for fear of height, height से डर लगने को क्या कहते हैं? ठीक है, यहाँ पर हाइट, हाइट से डर लगने को क्या कहते हैं? तो यहाँ पर सही आंसर क्या है? यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? यहाँ पे सही आंसर है वो है एक्रोफोबिया। ठीक है, सही आंसर है वो है एक्रोफोबिया। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं अपन। यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है rabies is caused by, rabies किसकी वजह से होता है? तो रेबीज किसकी वजह से होता है? इसके लिए जो वायरस है वो कौन सा है? लैसा वायरस। लैसा वायरस की वजह से क्या होता है? रेबीज होता है। क्या होता है यहाँ पर? रेबीज होता है किसकी वजह से? लैसा वायरस की वजह से। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन। क्वेश्चन में पूछा है population cover by anganwadi worker is, यानी कि एक आंगनवाड़ी वर्कर कितनी पॉपुलेशन के ऊपर होती है? तो यहाँ पर सही आंसर है वो वन थाउजेंड। वन थाउजेंड पॉपुलेशन के ऊपर क्या होती है? एक आंगनवाड़ी वर्कर होती है। यहाँ पर क्वेश्चन में क्या पूछा है? यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है flag sign is characteristic feature of which disease, यानी कि फ्लैग साइन किस डिजीज का कैरेक्टरिस्टिक फीचर है? तो यहाँ पर सही आंसर क्या है? यहाँ पर सही आंसर है वो है क्वाशियोरकर डिजीज का। Universal immunisation programme was launched in India. India के अंदर यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम कब लॉन्च किया गया? तो यहाँ पर सही आंसर क्या है? कब लॉन्च किया गया? 1985 को यूनिवर्सल इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम को लॉन्च किया गया। नेक्स्ट बात कर लेते हैं अपन, under vitamin A prophylaxis programme children given between one to six year. ठीक है, एक से छः सा-, छः साल के बच्चों को विटामिन ए प्रोफिलैक्सिस प्रोग्राम के अंतर्गत कितना विटामिन की डोज दी जाती है? तो इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है वो है टू लाख। ठीक है, नाइन मंथ पर, नाइन मंथ पर वन लाख दी जाती है और फिर जब अठारह महीने के बाद में हर महीने पर कितनी दी जाती है? टू लाख, हर छः महीने के अंतराल में। नेक्स्ट बात कर लेते हैं इसकी। यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है Sabin vaccine is given for prevention. जो साबिन वैक्सीन है, ठीक है, साबिन वैक्सीन, साबिन वैक्सीन किसके प्रिवेंशन के लिए दिया जाता है? तो साबिन जो वैक्सीन किसके प्रिवेंशन के लिए दिया जाता है? इसका सही आंसर क्या है? इसका सही आंसर है वो है ये दिया जाता है किसके लिए? पोलियो के लिए। दो वैक्सीन होते हैं, साल्क और साबिन, दोनों किसके लिए दिए जाते हैं? पोलियो के लिए। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, One sub centre is for a population, यानी कि कितनी पॉपुलेशन के ऊपर एक सब सेंटर होता है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? यहाँ पर सही आंसर है वो है फाइव थाउजेंड। जो फाइव थाउजेंड पॉपुलेशन होती है उसके ऊपर एक क्या होता है, एक सब सेंटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं अपन। यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा है the most appropriate time to collect sputum specimen before the, sorry from patient is. ठीक है, मोस्ट अप्रोप्रिएट टाइम क्या है स्पुटम कलेक्शन करने का। तो यहाँ पर सही आंसर क्या होगा? यहाँ पर सही आंसर है वो है अर्ली मॉर्निंग। ठीक है, अर्ली मॉर्निंग के अंदर हमें क्या करना है, कलेक्ट करना है किसको, स्पुटम, स्पुटम सैंपल को। ये ध्यान में रख लेना, अर्ली मॉर्निंग के अंदर कलेक्ट करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा है immunity transfer to foetus from mother through placenta is. ठीक है, यानी कि जो मदर से प्लेसेंटा के द्वारा फीटस के अंदर जो इम्यूनिटी होती है उसे क्या कहते हैं, तो उसे कहेंगे अपन पैसिव नेचुरल इम्यूनिटी। जैसे यह मदर है, मदर से मान लो फीटस के अंदर आती है, किसके अंदर, फीटस के अंदर जो इम्यूनिटी आती है उसे कहते हैं अपन, क्या कहते हैं उसे अपन, पैसिव नेचुरल इम्यूनिटी। यानी कि मोस्टली कौन सी होती है इम्यूनिटी, आई जी जी आती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन में पूछा है simplest method of prevention cross infection is, यानी कि सबसे सिंपल मेथड कौन सा है क्रॉस इन्फेक्शन को प्रिवेंट करने का। तो सबसे सिंपल मेथड क्या है, सबसे सिंपल मेथड है वो है हैंड वॉशिंग। अगर आप हैंड वॉशिंग करोगे तो आराम से आप किसी भी क्रॉस इन्फेक्शन को आप प्रिवेंट कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर सही आंसर है वो है हैंड वॉशिंग, यानी कि यहाँ पर सही आंसर है हैंड वॉशिंग। चलते हैं, यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है immunisation is method of, immunisation है तो इम्यूनाइजेशन कौन सा मेथड है, यहाँ पर सही आंसर है वो है प्राइमरी प्रिवेंशन। जो इम्यूनाइजेशन जो मेथड है वो किसका है, वो है प्राइमरी, प्राइमरी प्रिवेंशन का। ठीक है, प्रिवेंशन का। कई बार ऐसा भी क्वेश्चन आता है कि इम्यूनाइजेशन क्या है, तो ये क्या है, एक स्पेसिफिक प्रोटेक्शन भी है। क्या है, स्पेसिफिक प्रोटेक्शन, ध्यान में रख लेना क्या है, स्पेसिफिक प्रोटेक्शन भी है। कौन, इम्यूनाइजेशन। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है Pap smear examination is done to diagnose. Pap smear examination किसके लिए किया जाता है, तो ये सही आंसर यहाँ पर है कैंसर ऑफ सर्विक्स। जो कैंसर ऑफ सर्विक्स होता है उसके लिए किया जाता है पैप्स स्मीयर को।
नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछ लेते, यह क्या पूछा है, यहाँ पे पूछा है route of administration of measles vaccine is, यानी कि जो मीजल का वैक्सीन है उसको किस रूट से दिया जाता है। तो सही आंसर क्या रहेगा इसका? इसका सही आंसर है वो है सबक्यूटेनियस। ठीक है, इसको एससी यानी कि सबक्यूटेनियस रूट से दिया जाता है। किसको? मीजल्स के वैक्सीन को। जो मीजल्स का जो वैक्सीन होता है उसको किससे दिया जाता है? सबक्यूटेनियस, सबक्यूटेनियस रूट से दिया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है constant presence of disease in geographical area, एक ज्योग्राफिकल एरिया के अंदर कांस्टेंट डिजीज प्रेजेंट होती है उसे क्या कहते हैं? तो यहाँ पर सही आंसर क्या है? यहाँ पे सही आंसर है वो है एंडेमिक। उसे क्या कहेंगे अपन? उसे कहेंगे अपन एंडेमिक। सपोज करो मान लो ये लोकल एरिया है, ठीक है, तो यहाँ पर एक कांस्टेंट एक डिजीज प्रेजेंट है, उसे क्या कहेंगे अपन? एंडेमिक। यहाँ पर क्वेश्चन में क्या पूछा है? क्वेश्चन में पूछा है which of the following live vaccine is, यानी इनमें से कौन सा लाइव वैक्सीन है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या है? बीसीजी। जो बीसीजी है वो क्या है? लाइव वैक्सीन है, बाकी ये सब लाइव वैक्सीन नहीं है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन में पूछा है यहाँ पर, देखो क्वेश्चन में क्या पूछा है, क्वेश्चन में पूछा है a person who harbours pathogenic organism without showing the manifestation of the disease, यानी कि एक पर्सन है जो, यानी कि एक व्यक्ति है जिसके अंदर डिजीज है लेकिन वो लक्षणों को शो नहीं करता है। ठीक है, तो यहाँ पर सही आंसर क्या है, उसे क्या कहेंगे अपन, उसे क्या कहेंगे? तो यहाँ पर सही आंसर क्या कहे, क्या है यहाँ पर, यहाँ पर सही आंसर है वो है कैरियर। ठीक है, हार्बोरस यानी कि वो पैथोजेनिक ऑर्गेनिज्म को रखता है और लेकिन लक्षण को शो नहीं कर रहा है, तो उसे क्या कहेंगे अपन? कैरियर। क्या कहेंगे उसे अपन? कैरियर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा है, नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा है five teaspoon equivalent to how many millilitres, यानी फाइव टी स्पून कितने मिलीलीटर के बराबर होती है। तो एक टी स्पून का मतलब कितना होता है, एक टी स्पून का मतलब कितना होता है, एक टी स्पून का मतलब, एक टी स्पून का मतलब होता है पाँच एम एल। ठीक है, तो, तो यहाँ पर कितना पूछा है, फाइव, तो मल्टीप्लाई बाई फाइव तो कितना हो गया, ट्वेंटी फाइव एम एल। ठीक है, तो यहाँ पर सही आंसर है वो twenty five M L. Thank you दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।